नवश्कार मैं हूं सूख्रती इरोय चैठर जी और बोल्ड सकाई में आप सभी का स्वगत है शिव भक्तों के लिए अपने आराध्य देव भगवान भोले नात को प्रसंद करने के लिए महा शिवरात्री का पर्व विशेश होता है महा शिवरात्री पर शिवरात्री करने से जीवन की परिशानियों और ग्रहों से संबंदित दोशों का निवारन होता है महा शिवरात्री पर भगवान भोले को प्रसंद करने के लिए भक्त कई तरह की चीजों को उन्हें अर्पत करते हैं ऐसे में कई बार जाने अन जाने में भक्त ऐसी चीजे चड़ाने लगते हैं जिसे शास्त्रों में वर्जित माना गया है शिव अराधना में शंक है वर्जित शिव पासना में शंक का इस्तमाल वर्जित माना गया है दरसल इसके पीछे को पौरानिक कता है भगवान शिव ने शंक चूड नाम के असुर का वद किया था जो भगवान विश्णु का भक्त था शंक को उसी असुर का प्रतीक माना जाता है इसलिए शिव जी की पूजा में शंक का प्रयोग नहीं करना चाहिए ना ही शंक से शिवलिंग पर जला भी शेक करें और ना ही पूजा में शंक बजाएं शिवलिंग पर न चढ़ाएं तुलसी दल तुलसी का हिंदू धर्म में विशेश महत्व होता है और सभी तरह की पूजा और शुबकार्यों में इसका इस्तमाल होता है लेकिन तुलसी को भगवान शुप पर चढ़ाना मना है, भूलवश लोग भोले नात की पूजा में तुलसी का इस्तमाल करते हैं, जस्वज़ से उनकी पूजा पूर्ण नहीं होती शिवलिंग पर तिल अर्पित करना वर्जित तिल को शिवलिंग पर चढ़ाना वर्जित माना गया है क्योंकि ऐसी मानिता है कि भगवान विश्नु के मैल से उत्पन्न हुआ है शिवलिंग पर तूटा हुआ चावल न चढ़के शिवलिंग पर नारियल पानी से अभिशेक नहीं करना चाहिए नारियल देवी लक्षमी का प्रतीक माना जाता है जिनका संबंद भगवान विश्नु से है सुहाग की निशानिया शिव पूजा करते वक्त कभी भी सुहाग से संबंद कोई भी चीज अरपित ना करें उमीद करते हैं कि आपको ये विडियो पसंद आया होगा विडियो को लाइक और शेर जरूर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें